Hello friends, propertylenden dot com channel पे आपका वेलकम है। आज के वीडियो में हम जानेंगे HSVP के बारे में। HSVP जिसे हम हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण के नाम से जानते हैं, हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण ने 2022 के आखिरी महीने में जो ई ऑक्शन की जाएगी उसके द्वारा प्लॉट्स की और कमर्शियल प्रॉपर्टी की उसका शेड्यूल जारी कर दिया गया है। इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग हम जानेंगे कि हरियाणा के अलग-अलग शहरों के अलग-अलग सेक्टरों में कहां-कहां पर किस तरह की जो प्लॉट्स हैं वो ई ऑक्शन के द्वारा HSVP बेचेगा, और साथ में हम ये भी जानेंगे कमर्शियल प्रॉपर्टी का भी ई ऑक्शन HSVP के द्वारा कहां-कहां किया जा रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि 2022 का ये आखिरी ई ऑक्शन है। इसमें काफी संख्या में HSVP के द्वारा प्लॉट्स लाए गए हैं जिनका ई ऑक्शन किया जाएगा। ये ई ऑक्शन 10 दिसंबर से स्टार्ट होकर और दिसंबर के लास्ट तक चलेगा। तो ये अलग-अलग डेट पे ई ऑक्शन चलता रहेगा। आज के वीडियो में हम यही जानेंगे किस शहर में कहां-कहां पर किस डेट पर ये ई ऑक्शन होगा। इस वीडियो में आप ये भी देखेंगे आगे चलकर कि कैसे ई ऑक्शन में आपको पार्टिसिपेट करना है, कैसे अपना रजिस्ट्रेशन करना है और कैसे आपको ई ऑक्शन के माध्यम से प्रॉपर्टी खरीदनी है। ई ऑक्शन एक प्रोसेस है, जैसे कि पहले बोली लगती थी ऑफलाइन, उसी तरह अब ये ऑनलाइन ई ऑक्शन होता है प्रॉपर्टी का। जो नए लोग हैं उनको जानकारी नहीं होगी, जो पुराने लोग हैं उनको पहले से ही जानकारी होगी। तो ये भी एक टेक्निक है, ये भी एक साइंस है, ये भी एक आर्ट है कि ई ऑक्शन में प्रॉपर्टी किस तरह खरीदी जाती है। आज की वीडियो में हम प्रॉपर्टी तो आपको बताएंगे ही, साथ में इस प्रॉपर्टी को कैसे खरीदना है वो भी बताएंगे। हर HSVP हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण, जिसे हम HSVP के नाम से जानते हैं, उसका पहले नाम huda था, यानी हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण। आज भी हरियाणा के अलग-अलग शहरों में जो सेक्टर्स हैं उन्हें हम huda के सेक्टरों के नाम से जानते हैं। अगर हम गुड़गांव की बात छोड़ दें तो गुड़गांव के अलावा हरियाणा के जो बाकी तमाम शहर हैं, जिसमें करनाल है, रोहतक है, सोनीपत है, पानीपत है, कुरुक्षेत्र है, अंबाला है, पंचकुला है, सभी जगह अगर आज भी लोगों की जो प्रेफरेंस है रहने की वो huda के सेक्टर्स में है। गुड़गांव में तो बड़े-बड़े प्राइवेट डेवलपर्स हैं, उनकी बड़ी-बड़ी टाउनशिप है, लोग वहां भी रहना पसंद करते हैं। huda सेक्टर्स को भी लोग huda सेक्टर में भी रहना पसंद करते हैं, बट हरियाणा के बाकी शहरों में जो पहली पसंद है वो huda के सेक्टर्स हैं। इसीलिए हम ये वीडियो लगातार बनाते हैं ताकि पूरे हरियाणा के लोगों को पता रहे कि आपके शहर में कहां-कहां पर कब-कब प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकाली जा रही है। हाँ, यहाँ पर मैं एक चीज और आपको बता दूं कि अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब अभी कर लें, क्योंकि इस चैनल पर लगातार इस तरह के वीडियो आते रहते हैं। अगर आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लोगे तो फ्यूचर में आपसे इस तरह का कोई भी टॉपिक मिस नहीं होगा। आपको लगे ये चैनल काम का है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ मैं आपको एक और अपडेट देना चाहता हूँ। पिछले कुछ दिनों में HSVP ने अपने में सुधार कर लिया है। जैसे कि हमने कई बार ये टॉपिक उठाया था कि कई बार इनकी वेबसाइट्स पे डिटेल अपडेट नहीं होती थी, कब ई ऑक्शन होने जा रही है, वो ई ऑक्शन का अलग पोर्टल था उस पर होता था, जो इनका जो मेन वेबसाइट है उस पर पूरी डिटेल होती नहीं थी। तो अब इन्होंने अपनी वेबसाइट में इंप्रूवमेंट कर लिया है।
वो वेबसाइट भी हम देखेंगे। इनका ई ऑक्शन का जो पोर्टल है वो भी बिल्कुल नया, इन्होंने काफ़ी चेंजेस किए हैं, वो भी हम देखेंगे। तो हम बिना किसी देरी के अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे चलते हैं। कंप्यूटर के स्क्रीन पे मैं आपको दिखाऊंगा कि हरियाणा के अलग अलग शहरों में कहां कहां पर huda ने यानी HSVP ने अलग अलग सेक्टरों में अलग अलग साइज के प्लॉट ई ऑक्शन के लिए निकाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, अब हम कंप्यूटर स्क्रीन पर आ गए हैं। ये हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण की वेबसाइट है। यहाँ से मैं आपको किन किन शहरों में कहाँ कहाँ पर कब कब प्रॉपर्टी आई है ई ऑक्शन के लिए, यानी प्लॉट्स आए हैं, वो जानकारी दूंगा और कमर्शियल प्रॉपर्टी के बारे में भी बताऊंगा। तो पहले हम ये जान लेते हैं इस वेबसाइट का जो नेम है वो क्या है। इस वेबसाइट का नाम है H S V P H R Y dot O R G dot in. अब हम नीचे चलते हैं। इनका अलग से ई ऑक्शन का पोर्टल बनाया इन्होंने, पहले भी था बट उसको थोड़ा ठीक कर दिया है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ और वहाँ पे क्या डिटेल है वो दिखा देता हूँ। ये इनका ई ऑक्शन का ये पोर्टल है। ये देखिए, इसमें पूरा का पूरा शेड्यूल दिया गया है जिसमें 10 दिसंबर से लेके और 23 दिसंबर तक अलग अलग दिनों में अलग अलग शहरों में जो ई ऑक्शन होगा उसकी पूरी डिटेल दी गई है। ये हम देखेंगे अभी किन किन शहरों में किस तरह की प्रॉपर्टी निकाली गई है, किस तरह के प्लॉट निकाले गए हैं, किस तरह की कमर्शियल प्रॉपर्टी निकाली गई है, वो सारी चीज़ें हम आगे देखेंगे। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आप जान लीजिए, वो है कि आपको ई ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। जैसे कि यहाँ लिखा है, a chance to buy plots, the land is being sold through the e-auction by HSVP registered two day before the e-auction। तो रजिस्ट्रेशन करना होगा आपको, रजिस्ट्रेशन यहाँ से होगा। ये देखिए link, registration for e auction. इस रजिस्ट्रेशन के लिए पूरी प्रोसेस क्या है, कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है, वो अगर मैं आपको बताने लगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इसके लिए मैंने क्या किया हुआ है, अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, आप उसको देख लीजिए, आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा कि रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद सिर्फ ईएमडी अमाउंट जमा करना होगा और ई ऑक्शन में पार्टिसिपेट करना होगा। वापस हम आ जाते हैं अपनी वेबसाइट पे। अब वापस हम आ जाते हैं मेन जो वेबसाइट है उस पर। ये इनकी मेन वेबसाइट है। इस पर आपको ये सर्च करना है कि कहाँ कहाँ पर किस किस शहर में कौन कौन सी प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकली है। तो आपको लेटेस्ट न्यूज़ का ये एक कॉलम दिखेगा, इस पर आप व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ये व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पूरी की पूरी लिस्ट खुल जाएगी। ये देखिए, इस लिस्ट में पूरी डिटेल दी गई है कि कब कब किस किस शहर में किस किस तारीख को ये ई ऑक्शन होने जा रहा है प्लॉट्स का और कमर्शियल प्रॉपर्टी का। तो हम देख लेते हैं, 2022 का दिसंबर लास्ट महीना है और इसमें 10 दिसंबर से ई ऑक्शन होगा प्रॉपर्टी का, वो हम देख लेते हैं किस शहर में कहां पर है। तो list of commercial property Gurgaon zone to be auction on date ten twelve twenty twenty two. तो ये देखिए, हम देख लेते हैं कि गुड़गांव में 10 दिसंबर को किस तरह की कमर्शियल प्रॉपर्टी का ई ऑक्शन होने जा रहा है। ये आपके सामने पूरा का पूरा लिस्ट खुलने जा रही है। List of commercial property in respect Gurgaon zone for e auction, date है 10 दिसंबर। तो 10 दिसंबर में आप देख लीजिए ये ई ऑक्शन होने जा रहा है, जिसमें बूथ्स दिए गए हैं, जिसमें 3 स्टोरी एस दिए गए हैं, ट्रिपल स्टोरी एस दिए गए हैं, इसमें बताई गई है कियोस्क दिए गए हैं, एस हैं, डबल स्टोरी शॉप्स हैं। ये देख लीजिए, सारी की सारी डिटेल इसमें पूरी की पूरी दी गई है। तो 10 दिसंबर को मैं आपको बताऊं 109 और उसके बाद और भी काफ़ी सारी प्रॉपर्टी है, तो यानी 173 टोटल कमर्शियल प्रॉपर्टी गुड़गांव जोन में है, यानी गुड़गांव शहर में है, जहां पर अलग अलग सेक्टरों में जहां पर बूथ और एस ई ऑक्शन के लिए निकाले गए हैं। अगले शहर में चलते हैं, रेवाड़ी के धारूहेड़ा में भी काफ़ी कमर्शियल प्रॉपर्टी है जिसमें एस हैं, बूथ हैं। ये देखिए नारनौल में भी काफ़ी सारी प्रॉपर्टी है और रेवाड़ी में जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। उसके अलावा कोसली में भी, ये रेवाड़ी में ही आता है, कोसली में भी ये कमर्शियल प्रॉपर्टी निकाली गई है। अब हम अगले शहर की तरफ बढ़ते हैं, वहाँ देख लेते हैं दूसरे शहरों में कहाँ पर किस तरह की कमर्शियल प्रॉपर्टी आई है ई ऑक्शन के लिए। गुड़गांव जोन में, यानी गुड़गांव में कई जिले आ जाते हैं जिसमें रेवाड़ी है, जिसमें महेंद्रगढ़ है, जिसमें गुड़गांव है। 10 दिसंबर को ही रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी भी है, रेजिडेंशियल प्लॉट्स भी हैं जिनका ई ऑक्शन होगा। ये देखिए काफ़ी सारे दो मरला, चार मरला, एक कनाल, ये अलग अलग साइज़ के अलग अलग सेक्टर्स में 22, 23 सेक्टर, 5 सेक्टर, 9 सेक्टर, ये डिटेल आप देख लेना। आपको ये जो पूरी की पूरी लिस्ट है ये इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है कि ये कौन से प्लॉट है, कहाँ पर निकले, आपको एक एक लिस्ट मिल जाएगी। अगर मैं एक एक बताने लगा तो ये दो घंटे का वीडियो हो जाएगा। इस वीडियो को मुझे क्रिस्मस शॉर्ट रखना है, इसलिए मैं आपको ये मोटा मोटा बता देता हूँ कि कहाँ कहाँ पर किस तरह की ऑप्शन है। ये देखिए गुड़गांव में पूरी लिस्ट है। उसके बाद हम देख लेते हैं बाकी शहरों में। ये 10 दिसंबर को होने जा रही है, आज एक ही दिसंबर है, तो आप आराम से, आपके पास नौ दिन है, नौ दिन में आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ई अमाउंट जमा कर सकते हैं और अपनी पूरी तैयारी कर सकते हैं। प्रॉपर्टी कैसे खरीदनी है ई ऑक्शन में वो मैं आपको आगे बताऊंगा। रेवाड़ी में भी देखिए, धारूहेड़ा में ये प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकाली गई है। तो हमने 10 दिसंबर का देख लिया, अब हम बाकी शहरों का बाकी डेट का चेक कर लेते हैं कहाँ कहाँ पर ई ऑक्शन के लिए प्रॉपर्टी निकाली गई है। 10 दिसंबर के बाद 13 दिसंबर को पंचकूला जोन में ई ऑक्शन है। ये देखिए पंचकूला जोन में अंबाला, कुरुक्षेत्र, करनाल कई शहर आ जाते हैं। अंबाला में ये कमर्शियल प्रॉपर्टी है और इसका ई ऑक्शन 13 दिसंबर को होगा। 10 दिसंबर के बाद 13 दिसंबर को पंचकूला जोन में ई ऑक्शन है कमर्शियल प्रॉपर्टी का। ये देखिए जिसमें अंबाला में काफ़ी सारी प्रॉपर्टी है कमर्शियल, एस सी ओज हैं। जगाधरी यानी यमुनानगर में काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी, कैथल में काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी E auction के लिए निकाली गई, करनाल में निकाली गई काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए, कुरुक्षेत्र में भी काफ़ी सारी ये ई ऑक्शन के लिए प्रॉपर्टी निकाली गई है। और पंचकूला शहर में तो और पंचकूला डिस्ट्रिक्ट में तो पहले से ही, जैसा कि ये पंचकूला जोन है, इसमें काफ़ी सारी प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकाली गई है। पिछली जो लिस्ट थी उसमें आपने कमर्शियल प्रॉपर्टी देखी थी, ये रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं, ये पंचकूला जोन में है, इसका ई ऑक्शन भी 13 दिसंबर को होगा। तो शुरुआत अंबाला से करते हैं। अंबाला के अलग अलग सेक्टर्स में काफ़ी सारे अलग अलग साइज के प्लॉट निकाले गए हैं। लिस्ट जैसा कि मैं बता चुका हूं आपको आगे मिल जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में।
उसके बाद जगाधरी यानी यमुनानगर में भी काफ़ी सारे रेजिडेंशियल प्लॉट्स निकाले गए हैं और उसके बाद कैथल में भी हैं। कैथल में कम आती है प्रॉपर्टी, लेकिन इस बार काफ़ी सारे निकाले गए। करनाल के घरौंडा में काफ़ी सारे सेक्टर्स में निकाले गए हैं प्लॉट्स। उसके बाद करनाल शहर में भी निकाले गए हैं, कुरुक्षेत्र में भी काफ़ी सारे निकाले गए हैं और पंचकूला में भी काफ़ी सारे रेजिडेंशियल प्लॉट निकाले गए हैं। तो हमने देख लिया कि अब तक पंचकूला जोन में और गुड़गांव जोन में, गुड़गांव जोन में 10 दिसंबर को ई ऑक्शन था और पंचकूला जोन में 13 दिसंबर को ई ऑक्शन होगा। आपके सामने जो लिस्ट है ये रोहतक जोन की लिस्ट है। इसमें ई ऑक्शन 14 दिसंबर को होने जा रहा है और ये कमर्शियल प्रॉपर्टी है। तो बहादुरगढ़ में काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी है, ये देख लीजिए। उसके बाद पानीपत में भी 14 दिसंबर को ही ई ऑक्शन होगा कमर्शियल प्रॉपर्टी का। पानीपत में भी काफ़ी सारी प्रॉपर्टी निकली है, रोहतक में भी काफ़ी सारी प्रॉपर्टी निकली है अलग अलग सेक्टरों में, जिसमें कियोस्क है और जिसमें बूथ है, जिसमें एस हैं, जिसमें अलग अलग टाइप की कमर्शियल प्रॉपर्टी है, डबल स्टोरी शॉप्स भी हैं। सोनीपत डिस्ट्रिक्ट में आप देख लेते हैं, सोनीपत के गोहाना में और उसके अलावा सोनीपत सिटी में भी काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकाली गई है। ये देखिए आपके सामने पूरी की पूरी लिस्ट है। आपका जो बजट है, आपकी जो रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग आप ये देख सकते हैं कौन सी कमर्शियल प्रॉपर्टी या रेजिडेंशियल प्लॉट आपको सूट करता है, उसके अकॉर्डिंग आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। आपके सामने जो लिस्ट है ये रोहतक जोन की लिस्ट है। अभी इससे पहले आपने जो लिस्ट देखी वो कमर्शियल प्रॉपर्टी की थी, ये लिस्ट रेजिडेंशियल प्लॉट्स की है। तो देख लेते हैं इसका ई ऑक्शन भी 14 दिसंबर को होने जा रहा है। शुरुआत हम करते हैं बहादुरगढ़ से। बहादुरगढ़ के अलग अलग सेक्टर में अलग अलग साइज के ये प्लॉट्स निकले हैं। उसके बाद पानीपत में काफ़ी सारे प्लॉट निकाले गए हैं, रोहतक में भी काफ़ी सारे प्लॉट निकाले गए हैं इक्कीस, पच्चीस, सत्ताईस सेक्टर्स में। उसके बाद सोनीपत में, गोहाना में, गोहाना सोनीपत का ही पार्ट है, वहाँ पे भी प्लॉट है और सोनीपत सिटी में भी काफ़ी सारे प्लॉट्स निकाले गए हैं। गोहाना में नए सेक्टर कटे हैं, लोगों को काफ़ी इंतजार था गोहाना का, तो वो चेक कर सकते हैं गोहाना में कहाँ कहाँ पर ये प्लॉट्स निकाले गए हैं ई ऑक्शन के लिए। हम अगले शहरों का चेक कर लेते हैं। ये आपके सामने जो लिस्ट है ये फरीदाबाद जोन की लिस्ट है। फरीदाबाद का ई ऑक्शन 14 दिसंबर को ही होगा। ये कमर्शियल प्रॉपर्टी की लिस्ट है। ये देखिए काफ़ी सारी प्रॉपर्टी है कमर्शियल प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए। फरीदाबाद में बहुत सारे गुड़गांव की तरह ज़्यादा डेवलपर नहीं है, तो वहाँ पे लोग पसंद करते हैं huda के सेक्टर, HSVP के सेक्टर्स में रहना और वहाँ पर ही कमर्शियल प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करते हैं। तो ये देखिए काफ़ी सारी प्रॉपर्टी निकाली गई है ई ऑक्शन में। मैं आपको total number of commercial property बता देता हूँ। इस बार ई ऑक्शन के लिए जो निकाली गई है फरीदाबाद में 328 अलग अलग टाइप की जो कमर्शियल प्रॉपर्टी है वो फरीदाबाद जोन में निकाली गई है, जिसमें डबल स्टोरी शॉप्स हैं, जिसमें एस हैं, जिसमें कियोस्क हैं। इसके साथ साथ आपको मैं बता देता हूँ, जो आप पहली बार इसको वीडियो को देख रहे हैं कि ई एम डी अमाउंट क्या होता है। ये जो लिस्ट आपके सामने खुली है इसको थोड़ा सा मैं डिस्क्राइब कर देता हूँ। ये ऑक्शन आईडी है, जब जिस भी प्लॉट या जिस कमर्शियल प्रॉपर्टी के लिए आप ई ऑक्शन लगाएंगे तो ऑक्शन आईडी आपको ये मिलेगा। उसके बाद ये आपको एरिया बताया गया है फरीदाबाद में, सेक्टर्स बताए गए हैं किस सेक्टर्स में फरीदाबाद के।
प्लॉट्स का नाम बताया गया है ये, और ई ऑक्शन में डिस्क्रिप्शन दी गई है। बूथ है जिसका स्टोरेज बताया गया है, जिसको फर्स्ट फ्लोर बताया गया बना सकते हैं, जिसका बेसमेंट का बताया गया है, ये डिटेल एरिया बताया गया है, एफ ए आर बताया गया है, रिजर्व प्राइस बताया गया है। रिजर्व प्राइस का मतलब है कि यहाँ से बोली स्टार्ट होगी, इससे नीचे से बोली स्टार्ट नहीं होगी। जो आपको ये प्रॉपर्टी मिलेगी इस रिजर्व प्राइस से ऊपर ऊपर मिलेगी, जो सबसे ज़्यादा बोली लगाएगा, सबसे ज़्यादा बिडिंग लगाएगा। ई एम डी अमाउंट जान लीजिए क्या होता है। जब आप किसी ई ऑक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं तो आपको कुछ अमाउंट ऑनलाइन पे करना होता है, जिसे जिसे ई एम डी अमाउंट या अर्नेस्ट मनी कहा जाता है, वो ये ई एम डी अमाउंट है। आगे चलते हैं, आगे देख लेते हैं। ये फरीदाबाद जोन में 14 दिसंबर को जो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी का ई ऑक्शन होने जा रहा है प्लॉट्स का, उसकी डिटेल दी गई है। ये देखिए फरीदाबाद की बहुत लंबी लिस्ट है, काफ़ी सारे प्लॉट्स हैं जिनका अलग अलग सेक्टरों में अलग अलग साइज़ के प्लॉट है। ई ऑक्शन होने जा रहा है। ये करीब 149 प्लॉट्स हैं। तो अगर आप फरीदाबाद में कोई प्रॉपर्टी देख रहे थे ई ऑक्शन में तो आप ये लिस्ट चेक कर सकते हैं। हिसार जोन का छूट गया था, हिसार जोन का एक दिन पहले है, 13 दिसंबर को हिसार जोन का ई ऑक्शन है रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्रॉपर्टी का, वो देख लेते हैं। आपके सामने जो लिस्ट खुली हुई है ये लिस्ट हिसार जोन की है कमर्शियल प्रॉपर्टी की। तो हिसार जोन के भिवानी में, भिवानी डिस्ट्रिक्ट आता है, कमर्शियल प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकाली गई है। उसके अलावा फतेहाबाद में, उसके अलावा हांसी में काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकाली गई है और हिसार डिस्ट्रिक्ट में भी ये काफ़ी सारी प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकाली गई है। हिसार के अलावा सिरसा में भी काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी ई ऑक्शन के लिए निकाली गई है। इसका ई ऑक्शन जैसा कि मैंने बताया तेरह दिसंबर को होगा। तेरह ही दिसंबर को हिसार में रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी का ई ऑक्शन होगा। तो उसकी लिस्ट आपके सामने खुल चुकी है। ये देखिए आपके सामने जो लिस्ट है ये हिसार जोन की लिस्ट है और इसमें तेरह दिसंबर को रेजिडेंशियल प्लॉट्स का ई ऑक्शन होने जाएगा और ये ई ऑक्शन फतेहाबाद में भी होगा। ये देख लीजिए फतेहाबाद में काफ़ी सारे प्लॉट्स निकले हैं। ये एक मेगा ई ऑक्शन है जो 2022 के आखिरी महीने में यानी दिसंबर में होने जा रहा है। इसके अलावा हांसी में देखिए काफ़ी सारे रेजिडेंशियल प्लॉट निकाले गए हैं। हिसार में भी काफ़ी सारे प्लॉट्स निकाले गए हैं रेजिडेंशियल प्लॉट। आपको लिस्ट ये इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या वेबसाइट पे जाके खुद से चेक कर सकते हैं। और उसके बाद मैं आपको सिरसा का भी बता देता हूँ। सिरसा में भी काफ़ी सारे प्लॉट्स हैं जो ई ऑक्शन के लिए निकाले गए हैं। जींद में भी निकाले गए हैं, जींद के सफ़ीदों में निकाले गए हैं काफ़ी सारे प्लॉट। जींद के सफ़ीदों में बहुत सारे प्लॉट आए हैं ई ऑक्शन के लिए। फरीदाबाद में ही चौदह दिसंबर को फूड स्ट्रीट्स जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसका भी ई ऑक्शन होगा, उसकी पूरी लिस्ट आपके सामने है। कियोस्क हैं ये मोस्टली, पूरा डिटेल में बताया गया है कितना साइज़ है, कितना बड़ा तंदूर लगा सकते हैं, कितने बड़ा आप कॉलम लगा सकते हैं स्टील के, आप क्या क्या वहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये फूड स्ट्रीट्स हैं। यहाँ पर आप अपना कोई कमर्शियल शॉप स्टार्ट करना चाहें, कमर्शियल कोई आप काम स्टार्ट करना चाहें, उसके लिए आप ये प्रॉपर्टी देख सकते हैं। पूरी की पूरी लिस्ट आपके सामने है, ये देख लीजिए। इसका ये ऑक्शन चौदह दिसंबर को होने जा रहा है। दोस्तों अब एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, जो ये प्रॉपर्टी का ई ऑक्शन होता है, ये दो तरह की प्रॉपर्टी होती है। एक नॉर्मल प्रॉपर्टी होती है और दूसरी होती है स्पेशल प्रॉपर्टी, जिस प्रॉपर्टी को हम preferential property, general preferential property या स्पेशल प्रेफरेंशियल प्रॉपर्टी कहते हैं। ये प्रॉपर्टी क्या होती है वो मैं बता देता हूँ। ये कॉर्नर के प्लॉट्स हो सकता है, कॉर्नर की शॉप हो सकती है, पार्क फेसिंग हो सकता है, और इसके अलावा इसके अलावा जो मेन रोड होता है, जो बड़े रोड होते हैं, चौड़े रोड होते हैं, उन पर पड़ने वाले प्लॉट्स या शॉप्स होती हैं। तो जो इस तरह की प्रॉपर्टी होती है उसको स्पेशल प्रॉपर्टी कहा जाता है। तो आपके सामने जो लिस्ट है ये रोहतक जोन की लिस्ट है। आपके सामने जो लिस्ट खुली हुई है ये कमर्शियल प्रॉपर्टी की लिस्ट है रोहतक जोन की। इसका ई ऑक्शन 18 दिसंबर को होगा। जैसा कि मैंने बताया ये list of commercial P G P S P, जैसा मैं बता चुका हूँ, पी से प्रेफरेंशियल, जी पी से जनरल प्रेफरेंशियल, एस पी से स्पेशल प्रेफरेंशियल प्रॉपर्टी है। तो रोहतक जोन में बहादुरगढ़ में ये कमर्शियल प्रॉपर्टी है, पानीपत में कमर्शियल प्रॉपर्टी है, रोहतक में काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी है, सोनीपत में कमर्शियल प्रॉपर्टी है काफ़ी सारी। आप ये लिस्ट चेक कर सकते हैं। इसी तरह रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी भी होती है, स्पेशल प्रेफरेंशियल प्रेफरेंशियल प्रॉपर्टी, उसका ई ऑक्शन भी रोहतक जोन का 18 दिसंबर को होने जा रहा है। आपके सामने जो लिस्ट खुली हुई है ये रेजिडेंशियल प्लॉट है, जो स्पेशल प्लॉट है, जिसका ई ऑक्शन भी 18 दिसंबर को होगा। और ये रोहतक जोन के रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं, इसमें बहादुरगढ़ में देख लीजिए ये स्पेशल प्लॉट्स हैं, काफ़ी सारे निकले हैं। उसके अलावा पानीपत में ही प्लॉट्स निकले हैं, रोहतक में काफ़ी सारे प्लॉट्स निकले हैं, ये देखिए आपके सामने है। सोनीपत में काफ़ी सारे प्लॉट निकले हैं, आपके सामने है। तो आपने जनरल प्रॉपर्टी देख ली और स्पेशल प्रॉपर्टी भी देख ली। इसके अलावा इसी तरह फरीदाबाद जोन में भी कमर्शियल प्रॉपर्टी निकली है, जिसका ई ऑक्शन भी 18 दिसंबर को होगा। ये भी preferential, special preferential, general preferential property है, ये कमर्शियल प्रॉपर्टी है। लिस्ट आपके सामने ये आप देख सकते हैं। फरीदाबाद में काफ़ी सारी कमर्शियल प्रॉपर्टी है जो प्रेफरेंशियल प्रॉपर्टी है जो निकाली गई है। इक्यावन अलग अलग तरह की ये प्रॉपर्टी है, आप इस लिस्ट को भी चेक कर सकते हैं। फरीदाबाद जोन में 18 दिसंबर को रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है जो स्पेशल प्रॉपर्टी है, उसका भी ई ऑक्शन होगा। ये देखिए आपके सामने लिस्ट है, आप इसको चेक कर सकते हैं। फरीदाबाद के अलावा पलवल में भी प्रेफरेंशियल, स्पेशल प्रेफरेंशियल काफ़ी सारी प्रॉपर्टी निकली है, आप इसको चेक कर सकते हैं। ये देखिए आपके सामने पूरी की पूरी लिस्ट है, तो आप इसको चेक कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। अभी मैंने आपको 18 दिसंबर तक जो ई ऑक्शन होने जा रहा है उसकी डिटेल बताई है, क्योंकि अभी हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण के द्वारा सिर्फ 18 दिसंबर तक की जो लिस्ट है वही प्रोवाइड कराई गई है, बट जो शेड्यूल है वो पूरा महीने का आ गया है। तो मैं आपको बता देता हूँ 18 दिसंबर के बाद 20 दिसंबर को भी एक ई ऑक्शन होगा जो पूरे हरियाणा में होगा, हर शहर में होगा, जिसमें कमर्शियल प्रॉपर्टी का ई ऑक्शन होगा। उसके बाद 20 दिसंबर को ही इंस्टीट्यूशनल प्लॉट्स, हाई स्कूल के लिए, हॉस्पिटल के लिए जो साइट्स हैं उसका भी ई ऑक्शन होगा, वो भी हरियाणा के सभी शहरों में होगा। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये जो ई ऑक्शन का पोर्टल है उस पर पूरा का पूरा शेड्यूल दिया गया है। 20 दिसंबर के बाद 21 दिसंबर को सारे शहरों में कमर्शियल प्रॉपर्टी, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी का ई ऑक्शन होगा। उसके बाद 23 दिसंबर को गुड़गांव जोन में कमर्शियल रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी का ई ऑक्शन होगा। तो ये एक मेगा E-auction है, पूरे महीने ये ऑक्शन चलने वाला है। हरियाणा के अलग अलग शहरों में ये ऑक्शन चलेगा। तो मैंने आपको पूरी लिस्ट बता दी है। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो लगातार वेबसाइट चेक करते रहें, क्योंकि हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण के द्वारा 22-23 के बाद भी 26, 27, 28 को भी E-auction आ सकता है। तो शेड्यूल मैंने पूरा बता दिया। अभी तक जो लिस्ट जारी की है हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण ने वो मैंने बता दिया। अब मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ, आपको E-auction में प्रॉपर्टी कैसे खरीदनी है। आपको करना क्या है, आपको करना ये है, सबसे पहले आपको अपने जिस शहर में प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, जिस सेक्टर में प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, उस सेक्टर के प्रॉपर्टी डीलर के पास आपको जाना है। वहां आपको रेट पता करने हैं, आपको एक आइडिया लग जाएगा उस सेक्टर में किस रेट पर प्रॉपर्टी मार्केट में सेल हो रही है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको E-auction में पार्टिसिपेट करना है, ईएमडी अमाउंट जमा करना है। E-auction में आपको पार्टिसिपेट करके ये देखना है कि किस रेट पर E-auction में प्रॉपर्टी सोल्ड हो रही है। आपको प्रॉपर्टी खरीदनी नहीं है। अब आपको आइडिया लग जाएगा कि E-auction में किस रेट पर प्रॉपर्टी सोल्ड हुई है और मार्केट रेट में जो आपने प्रॉपर्टी डीलर से पता किया था वहां पर किस रेट पर प्रॉपर्टी बिक रही है। दोनों के बीच का आप डिफरेंस देख लीजिए, आपको एक बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। यही डिफरेंस आपके लाखों रुपए बचा सकता है, इसलिए हम ये वीडियो बनाते हैं। आपको जो डिफरेंस पता लग जाएगा कि आप लाखों रुपए सेव कर सकते हैं E-auction से प्रॉपर्टी खरीद के। नेक्स्ट टाइम जब ये E-auction दोबारा से आएगा, जैसा कि मैंने बताया महीने में 3 बार 4 बार भी E-auction आता है, तो आप दूसरी E-auction में पार्टिसिपेट करें। इस बार आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपको E-auction में पार्टिसिपेट कैसे करना है। आपको ये पता रहेगा मार्केट में क्या रेट चल रहा है, आपको ये पता रहेगा E-auction में आपको किस रेट पे प्रॉपर्टी खरीदनी है, तो आपको पूरी डिटेल आ जाएगी। सेकंड E-auction जब होगा उसमें पार्टिसिपेट करके आप इस प्रॉपर्टी को खरीद लीजिए। यही एक लॉजिक है, यही एक मैजिक है, यही एक आर्ट है, यही एक साइंस है E-auction में प्रॉपर्टी खरीदने का।
तो मैं उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को लोगों के बीच शेयर कीजिए, क्योंकि इस वीडियो का मकसद ये है कि आप डायरेक्ट HSVP से प्रॉपर्टी खरीदें और आपको प्रॉपर्टी डीलर्स के पास ना जाना पड़े और आपको महंगी प्रॉपर्टी ना खरीदनी पड़े। अगर आप डायरेक्ट E-auction से प्रॉपर्टी खरीदेंगे तो मार्केट में जो प्रॉपर्टी मिल रही है आपको जिस रेट पे, उस रेट से आपको काफी सस्ती प्रॉपर्टी E-auction में मिल जाएगी। यही हमारा पर्पस था इस वीडियो को बनाने का और मुझे लगता है कि हम इस पर्पस में लगातार अब कामयाब होते रहे हैं और आगे भी कामयाब रहेंगे। और मैं आपसे वादा करता हूं 2023 में भी हम लगातार इसी तरह E-auction के वीडियो बनाते रहेंगे। इसके साथ साथ नोएडा अथॉरिटी हो या ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी हो या यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी हो या डीडी हो, उनके द्वारा जो E-auction की जाती है उसकी डिटेल भी लगातार आपको मिलती रहेगी। तो हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।